Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan art and culture में आज अपन बात करने वाले हैं part two of museums and research institutions of Rajasthan. Gargi classes को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लो जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएं। तो चलिए बिना कोई डिले किए आज ही अपना डिस्कशन कैरी ऑन करते हैं। फर्स्ट वीडियो अपलोडेड है, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो आप। सेकंड वीडियो आज अपन डिस्कस कर ही रहे हैं। देखो, सबसे पहले अपन बात करते हैं नेक्स्ट जो इंस्टीट्यूट है that is Rajasthani Oriental Research Institute that is located at Jodhpur. तो ये जो नाम आ रहा है ना, जो कौन सी लोकेशन पे ये लोकेटेड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम्स में तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं कि राजस्थानी प्राच्य विद्या संस्थान that means Rajasthani Oriental Research Institute कहाँ पर लोकेटेड है, तो इसका आंसर हो जाएगा Jodhpur. इसी तरीके के क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं, ठीक है। ये एक लिटरेरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है जिसको पहले स्टैब्लिश किया गया था 1950 में जयपुर में, फिर उसके बाद में 1958 में इसको शिफ्ट कर दिया गया था Jodhpur में, जो अभी भी Jodhpur में ही लोकेटेड है, नंबर वन। नंबर टू, इसको स्टैब्लिश किया गया था मुनि जिन विजय के द्वारा, ठीक है, मुनि जिन विजय के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। यहाँ पर राजस्थान की एंशियंट मैन्यूस्क्रिप्ट्स बहुत सारी कलेक्टेड है, प्रिजर्व्ड हैं। साथ में जो ओरिएंटल रिसर्च एंड एजुकेशन से रिलेटेड जो भी मटेरियल है, ओल्ड एज के या ओल्ड मटेरियल की बात करें तो वो भी यहाँ पर अवेलेबल है। जैसा कि इसका नाम है Oriental Research Institute, तो यहाँ पर डेफिनेटली ओरिएंटल एजुकेशन से रिलेटेड, ओरिएंटल एजुकेशन में जो रिसर्च हुआ करती थी उससे related ancient documents, old documents यहाँ पर डेफिनेटली प्रेजेंट है। इसके अलावा यहाँ पर जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं वो अलग अलग लैंग्वेजेस में, चाहे वो प्राकृत में मिल सकता है, अपभ्रंश में भी मिल सकता है, पाली, राजस्थानी, गुजराती और संस्कृत, इन डिफरेंट लैंग्वेजेस में मैन्यूस्क्रिप्ट्स लिखी हुई है, हैंड रिटर्न नोट्स हैं एक तरीके से। ओके, इसी तरीके से यहाँ पर जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स का जो कलेक्शन है, अपन ने बात की ना मैन्यूस्क्रिप्ट अलग अलग लैंग्वेजेस में, तो इनका एक कलेक्शन जो है उसको सरस्वती भंडार के नाम से और पोथी खाने के नाम से भी जाना जाता है। तो पोथी खाना और सरस्वती भंडार ये दोनों चीज़ें एक ही हैं, और वो क्या है, ये डिफरेंट लैंग्वेजेस में जो भी मैन्यूस्क्रिप्ट्स पड़ी हैं एंशिएंट राजस्थान की, उनके कलेक्शन को बोला जाता है। इसकी छह सब ब्रांचेस भी हैं राजस्थान में, जैसे कि एक जयपुर, एक Bikaner, एक कोटा, एक अलवर, एक चित्तौड़गढ़ और एक Udaipur. इस तरीके से इसकी सब ब्रांचेस भी हैं। यहाँ पर जितने भी अपन ने लिटरेरी एक्टिविटीज़, लिटरेचर के बारे में पढ़ी थी ना, वहाँ पे जो भी बुक्स अपन ने देखी थी वो बुक्स यहीं पर लोकेटेड है, मतलब प्लेस्ड है। फॉर एग्जाम्पल राज विनोद हो गई, कानड़दे प्रबंध हो गया, बांकीदास री ख्यात हो गई, मुणोत नैन्सी री ख्यात हो गई, सूरज प्रकाश हो गई, हमीर महाकाव्य हो गई, ये सारी बुक्स और इनके अलावा जो भी और इंपॉर्टेंट बुक्स थी ना राजस्थानी लिटरेचर से रिलेटेड, वो सारी यहाँ पर लोकेटेड है, यहीं पर प्लेस्ड है, प्रिजर्व्ड है, प्रोटेक्टेड है, ठीक है। तो ये हो गया Rajasthani Oriental Research Institute that is located in Jodhpur. Next है कालीबंगन म्यूजियम। कालीबंगन हड़प्पन साइट है, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर डेफिनेटली चीज़ें मिलेंगी। इसको स्टैब्लिश किया गया था 1985 में। कालीबंगन एक विलेज पड़ता है हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पर इसको बनाया गया। यहाँ पर जो कालीबंगन साइट थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो पार्ट था, एंशिएंट सिविलाइजेशन साइट थी, वहाँ से जितने भी मटेरियल, जो भी चीज़ें इकट्ठी हुई उनको यहाँ पर प्रिजर्व करके रखा हुआ है। जैसे कि वेब्ड पॉट, जालीदार बर्तन हैं, ठीक है, क्ले यूटेंसिल्स हो गए, कॉपर वेपन हो गए, जेवेलिन मतलब भाला हो गया, रेड पिंक पॉट हो गया, एनिमल फिगर्स हो गए, बेक्ड क्ले टॉयज़, ठीक है, क्ले से बने हुए टॉयज़ होते हैं, टेराकोटा से बने हुए और भी इक्विपमेंट्स या फिर जो भी यूज में आने वाले जो भी चीज़ें थी वो ग्लास से बनी हुई, आइवरी से बनी हुई, स्टोन से बनी हुई डिफरेंट आर्ट आर्टिफैक्ट्स यहाँ पर डिस्प्ले में लगी हुई हैं। तो यहाँ पर कालीबंगा अपने को ये आइडिया लग जाएगा, वैसे इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ में यहाँ पर सात तरीके के डिफरेंट डिफरेंट क्लोथ्स अवेलेबल हैं और जो प्री हड़प्पन टाइप में जो पॉटरीज काम में आती थी वो पॉटरीज यहाँ पे प्रिजर्व करके रखी हुई है, क्योंकि कालीबंगा साइट ही इंडस वैली सिविलाइजेशन के पार्ट की है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, that is government museum Jhalawar. इसको स्टैब्लिश किया गया था जून फर्स्ट 1915 को भगवान भवानी सिंह के द्वारा। यहाँ पर स्टोन स्कल्पचर्स अवेलेबल हैं वैष्णविज्म से संबंधित, शैविज्म से संबंधित, शाक्त से संबंधित और जैनिज्म से संबंधित, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट स्टोन स्कल्पचर्स हैं और उनमें प्रोमिनेंट या इंपॉर्टेंट अगर देखें तो एक तो है लकुलिश चतुर्भुज सॉरी चतुर्बाहु स्कल्पचर, एक तो ये अवेलेबल है यहाँ पर झालावाड़ गवर्नमेंट म्यूजियम में, क्या, लकुलिश चतुर्बाहु स्कल्पचर, और दूसरा है अर्धनारीश्वर चतुर्बाहु स्कल्पचर। ये दोनों की दोनों मूर्तियां यहाँ पर लोकेटेड है, प्लेस्ड है कहाँ पर, गवर्नमेंट म्यूजियम ऑफ झालावाड़ में। इसके अलावा यहाँ पर 10वीं सेंचुरी की एक वराह स्कल्पचर भी यहाँ पर प्लेस्ड है और चक्र पुरुष विष्णु, विष्णु जी की भी एक मूर्ति यहाँ पर है जिसमें विष्णु भगवान ने चक्र को धारण किए हुए है, तो उसको बोल दिया क्या, चक्र पुरुष विष्णु स्कल्पचर। कहने का मतलब है ये सारी चीज़ें किससे रिलेटेड आप देख सकते हो, धर्मों से संबंधित है, बिलीफ सिस्टम से संबंधित है, वो यहाँ पर लोकेटेड है या प्लेस्ड है government museum of Jhalawar. Next है कुतुब खाना अलवर। ये स्टैब्लिश किया गया था संवत 1894 में विनय सिंह के द्वारा। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट किंग हुए जिनका नाम था बख्तावर सिंह। उनके टाइम पे पेंटिंग पे मेजर फोकस दिया गया था, पेंटिंग पे बहुत ज़्यादा काम किया गया था बख्तावर सिंह। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि the golden age of painting in Alwar was during the reign of, तो आंसर आ जाएगा क्या, बख्तावर सिंह, ठीक है। इनके टाइम पे फेमस राजपूत स्टाइल पेंटर डालचंद और मुगल स्टाइल पेंटर थे बलदेव, ये यहाँ पर प्रेजेंट थे। ये दोनों नाम आप याद ही रखना, डालचंद और बलदेव।
अलवर वाले रीजन से एसोसिएटेड, बख्तावर सिंह के टाइम पे ये पेंटर्स थे, और एक था मुगल शैली से रिलेटेड तो दूसरा था राजपूत शैली से, Rajput style and Mughal style, ठीक है, डालचंद एंड बलदेव। यहाँ पर नायाब गुलिस्ता एक बुक जिसको लिखा था शेख सादी ने, शेख सादी ने, शेख नहीं है, इसको मैं मिटा देता हूँ, थोड़ा सा क्लियर करता हूँ, शेख सादी, उन्होंने ये बुक लिखी थी। इसको पेंटिंग के फॉर्म में बनाया हुआ है और उसको प्रिजर्व करके रखा हुआ है कुतुब खाने में, ठीक है, कुतुब खाने में नायब गुलिस्ता, ठीक है, जो लिखी किसने, शेख सादी ने, ठीक है, वो। और जो ये शेख शेख सादी थे, इनका नाम था मुसरिफुद्दीन बिन मुसल्लिहुम मुसल्लिहुद्दीन अब्दुल्ला। वैसे ये नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है प्रोनाउंशिएट करने में, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। मुशर्रफुद्दीन बिन अस मुसल्लिहुद्दीन अब्दुल्ला, इस इनका नाम था शेख सादी। इन्होंने नायाब गुलिस्ता करके एक अपनी क्रिएशन बनाई थी और उन उस क्रिएशन को पेंटेड फॉर्म में प्रिजर्व रखा हुआ है, प्रिजर्व रखा हुआ है कहाँ पे, कुतुब खाने में। तो ये चीज़ अपने को देख याद रखनी है कि नायाब गुलिस्ता किसने लिखी और ये कहाँ पर प्रिजर्व्ड है, प्रोटेक्टेड है, तो कुतुब खाना अलवर में। यहाँ पर एक स्कॉलर थे जिनका नाम था, स्कॉलर तो क्या रजिस्ट्रार थे, अकाउंटेंट थे, जिनका नाम था गंगाधर जोशी। उन्होंने बहुत सारी रजिस्टर्स मेंटेन किए हुए थे अरबी, पर्शियन, उर्दू, डिफरेंट लैंग्वेजेस में, उनको भी यहाँ पर प्रिजर्व किया हुआ रखा गया है कुतुब खाना अलवर में। ऐसे ही अपन देखें Government Museum Ahad Udaipur, इसको स्टैब्लिश किया गया था 1961-62 एडी में, और ये म्यूजियम जो है ये लोकेटेड है जो रिवर आयड़ है उसके नॉर्थ ईस्टर्न शोर पे, जहाँ पर धूलकोट और तांबावती करके जो माउंड्स हैं, मतलब एंशंट जो कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से आयड़ नदी इंपॉर्टेंट है। और जैसे मैं आपको बता दूं कि जो एंशंट हिस्टोर मतलब हिस्टोरिकली जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनके बारे में राजस्थान हिस्ट्री वाला जो सेगमेंट है ना, प्लेलिस्ट है, उसमें इनिशियल जो दो तीन वीडियोस हैं उसमें मैंने पूरी डिटेल बताई हुई है। पैलियोलिथिक होगी, मीजोलिथिक होगी, चैल्कोलिथिक होगी, फिर उसके बाद में Indus valley civilisation, iron age, वो डिटेल में बताया हुआ है, आप वहाँ जा करके देख सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पर आयड़ रिवर का मेंशन भी आता है जब अपन आहड़ बनास कल्चर के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो आयड़ रिवर के नॉर्थ ईस्टर्न शोर पे ये लोकेटेड है, धूलकोट धूलकोट और तांबावती नाम से एंशिएंट माउंट है, ये पुराने टीले हैं, वहाँ पर ये म्यूजियम बनाया हुआ है, ठीक है। मिडिवल पीरियड के टाइम पे, मध्य काल जो आया था मेडिवल पीरियड, उस टाइम पे इस पर्टिकुलर लोकेशन को, इन माउंट्स को क्या बोला जाता था, अघाटपुर। क्या बोला जाता था? अघाटपुर नो। ये ध्यान रखना, अघाटपुर नो नाम से क्या फेमस था, तो कहीं कंफ्यूज ना हो जाए आप, ध्यान रखना। यहाँ पर फर्स्ट एक्सकेवेशन, फर्स्ट खुदाई की गई थी, वो की गई थी मेवाड़ आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड, जिनका नाम है अक्षय कीर्ति व्यास, उनके अंडर में पहली बार खुदाई की गई थी। फिर उसके बाद में एक्सकेवेशन, जो फाइनल एक्सकेवेशन किया गया वो किया गया था डॉक्टर एच डी सांकलिया के अंडर में। तो कहने का मतलब अक्षय कीर्ति व्यास के अंडर में तो पहली बार एक्सकेवेशन हुआ इस माउंट का, और दूसरी बार हुआ कब? डॉक्टर एच डी सांकलिया के टाइम पे। इसी तरीके से आगे देखें तो ये जो साइट है, ऑलरेडी अगर आपने वो वीडियोस देखे हुए हैं तो आप फेमिलियर होंगे, ये चैल्कोलिथिक एज की साइट है, मतलब ताम्रयुगीन, तांबे से संबंधित यहाँ पर ज़्यादा जो इक्विपमेंट्स हैं, यूटेंसिल्स हैं, जो टूल्स हैं वो यूज़ होते थे। पेंटेड ब्लैक रेड वेयर भी यहाँ पर बहुत सारे मिले हैं जो कि ताम्रयुगीन, ठीक है, जो कि चैल्कोलिथिक एज से रिलेटेड थे। ये इकलौता म्यूजियम है राजस्थान में जो राजस्थान आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट के अंडर चलता है, ये अपने को ध्यान रखना है। राजस्थान आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट के अंडर में चलने वाला इकलौता म्यूजियम है राजस्थान का, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? Government Museum Ahad Udaipur. ठीक है, नेक्स्ट है Shree Saraswati Library सीकर। ये लोकेटेड है Fatahpur, एक गांव है सीकर में, वहां पर उसके बिल्कुल सेंटर में लोकेटेड है ये लाइब्रेरी। यहाँ पर रेयर बुक्स अवेलेबल है, राइटिंग्स हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं और डिफरेंट बुक्स हैं जो कि तांत्रिक एक्टिविटीज से रिलेटेड थी, ठीक है, उनको प्रिजर्व करके रखा हुआ है यहाँ पे। यहाँ पर a story of Buddhist philosophy जिसको लिखा था पॉल कार्लोस ने, उनके द्वारा लिखी हुई ये बुक यहाँ पर प्रिजर्व है, जिसको पब्लिश किया गया था चाइना से। ये एक डायग्राम्स के साथ में डिटेल्ड बुक है जिसमें बुद्धिस्ट फिलोसॉफी को एक्सप्लेन किया हुआ है। तो कई बार डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ये स्टेटमेंट अपने को एज इट इज याद रखने हैं, ठीक है। ऋग्वेद के सारे वॉल्यूम्स लिखे गए थे डॉक्टर मैक्स म्यूलर के द्वारा 1849 एडी में, वो भी यहाँ पर प्रिजर्व्ड हैं, प्रेजेंट हैं। ये भी अपने को ध्यान रखना है कि डॉक्टर मैक्स म्यूलर जिन्होंने 1849 में ऋग्वेद के सारे वॉल्यूम्स को लिखा था, वो सारे वॉल्यूम्स कहाँ पर है? तो Shree Saraswati Library सीकर Fatahpur में प्रेजेंट हैं वो। ऐसे ही नेक्स्ट है Anoop Sanskrit Library, ये Bikaner में है और ये जैसे कि नाम से आ रहा है Bikaner और अनूप, दैट मीन्स Bikaner के टेंथ किंग थे अनूप सिंह, उनके नाम पे ये लाइब्रेरी का नाम दिया हुआ है। पहले ये Bikaner के जूनागढ़ में लोकेटेड था, तो वहां से इसको शिफ्ट कर दिया गया कहाँ पे? लालगढ़। कहाँ पे? लालगढ़। और लालगढ़ जो है वो महाराजा गंगा सिंह ट्रस्ट के अंडर काम करता है।
ठीक है, यहाँ पर संस्कृत, हिंदी, राजस्थानी और जैन लिटरेचर से रिलेटेड बहुत सारी बुक्स प्रेजेंट है Anoop Sanskrit Library में। नेक्स्ट है रूपायन इंस्टीट्यूट बोरुंदा Jodhpur. ये स्टैब्लिश किया गया था विजयदान देथा के द्वारा 1960 एडी में। बोरुंदा विलेज है Jodhpur वाले रीजन में, वहां पर। ये एक folk cultural preservation and collection centre है। राजस्थान की अगर बात की जाए फोक कल्चर चाहे जैसे फोक सॉन्ग, यहाँ पर बहुत सारा बहुत सारे फोक सॉन्ग्स लिखे हुए प्रिजर्व्ड हैं, फोकलोर्स मतलब लोक कथाएं हैं, बहुत सारी पजल्स हैं। बातारी फुलवारी जो विजयदान देथा की लिखी हुई बुक है वो भी यहाँ पर ही प्रिजर्व्ड है, प्रोटेक्टेड है। ठीक है, यहाँ से एक मंथली मैगजीन भी पब्लिश होती है एडिट होने के बाद में, उसका नाम है लोक संस्कृति। ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है कि लोक संस्कृति कौन से इंस्टीट्यूशन से एसोसिएटेड है, तो that is Rupayan institute Borunda, अपने को ध्यान रखनी है। अब लास्ट में अपना इंपॉर्टेंट कुछ रिलेटेड फैक्ट्स हैं म्यूजियम से रिलेटेड, वो अपन देख लेते हैं। फिर उसके बाद में म्यूजियम वाला सेगमेंट भी अपना डन, फिर उसके बाद में राजस्थान हिस्ट्री वाला सेगमेंट मैं फिर से पिक करूंगा जिसमें कुछ चीज़ें बची हुई है वो अपन कैरी ऑन करेंगे। तो कोशिश है जब दोनों को पैरेलल लेके जल्दी से जल्दी ख़त्म कर दिया जाए। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट में फर्स्ट है अल्बर्ट हॉल की बात करें। अल्बर्ट हॉल के बारे में अपन ने पूरी डिटेल में बात की थी, जहां आपने जयपुर की डायनेस्टी की बात की थी। थोड़ा और देख लें तो और थोड़ा और तो अपन जब आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर स्टडी करेंगे तो वहां पर भी ये चीज़ें वापस से पिक होंगी। ओके, तो ये स्टैब्लिश किया गया था 1876 में और ये फेमस है म्यूरल पेंटिंग, मतलब भित्ति चित्र, दीवारों पे बनने वाली जो पेंटिंग्स हैं उनके लिए अल्बर्ट हॉल फेमस है, जिसको स्टैब्लिश किया था 1876 में। Bikaner म्यूजियम के बारे में अपन ऑलरेडी देख चुके हैं, तीन म्यूजियम हैं इसके अंडर में, बट कुछ इन्फॉर्मेशन बाकी थी वो मैंने यहाँ पे डाल दी है। इसको स्टैब्लिश किया गया था फिफ्थ ऑफ नवंबर 1937 को। उस टाइम पे महाराजा गंगा सिंह थे Bikaner के, तो उनके नाम पर ही इसको नाम दे दिया गया था गंगा गोल्डन म्यूजियम, और इसका इनॉग्रेशन किया गया था लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। यहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेके गुप्त एज तक के बहुत सारी सैंपल्स, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कलेक्टेड हैं। ओके, ऐसे ही एक लाल डेरा नाम से स्पेशल, एक स्पेशल चीज़ है जिसको नाम, मतलब लाल डेरा नाम दिया हुआ है किसका, रॉयल मुगल टेंट। ठीक है, शाही मुगल तंबू, एक तरीके का तंबू उसको नाम दे दिया लाल डेरा। वो प्रेजेंट है कहाँ पर, Jodhpur के मेहरानगढ़ म्यूजियम में। ठीक है, तो लाल डेरा पूछे तो पता होना चाहिए कहाँ पर है, तो ये पता होना चाहिए, और मेहरानगढ़ म्यूजियम कहाँ पर है तो पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें यहाँ से इन्फॉर्मेशन आ गई एक लाइन से। Next, government museum of Hawa Mahal जो जयपुर में लोकेटेड है उसको कंस्ट्रक्ट करवाया गया था सवाई प्रताप सिंह के द्वारा 1799 में। इसके बारे में जब सवाई प्रताप सिंह के बारे में अपन ने डायनेस्टी ऑफ जयपुर आमेर के बारे में पढ़ा था, तब कछवाहा डायनेस्टी में ये थोड़ी बहुत डिटेल आती है वहाँ पर, तो ये एक रिविजन मात्र आपके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल है ये वाला लाइन। Then दिल ए आराम, दिल ए आराम मतलब पढ़ कर के बड़े आराम आ जाए, तो दिल ए आराम बाग म्यूजियम कहाँ पर लोकेटेड है? आमेर, आमेर में लोकेटेड है। और मारवाड़ का क्राउन किसको बोला जाता है? सरदार म्यूजियम ऑफ Jodhpur, उसको बोला जाता है मारवाड़ का क्राउन। तो इस तरीके से म्यूजियम्स के बारे में अपनी बात दो वीडियोस में कंप्लीट होती है। ये मैंने to the point facts detail बताई है, इनको रिवाइज करो रिपीटेडली, इन्हीं में से ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम आराम से अप्रोच कर जाओगे। देखो सारी चीज़ें आपकी पढ़नी इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं होती है। मेरा जहाँ तक समझना है, जितना मैं समझ पाया हूँ इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को, चाहे बड़ी से बड़ी हो चाहे छोटी से छोटी, कंसाइज मटेरियल को पढ़ो, डाइवर्स मटेरियल को मत पढ़ो आप लोग। कंसाइज मटेरियल और उसी को रिवाइज करो, उसी में अगर एक्सपर्टाइज आपने गेन कर ली ना तो आपको एलिमिनेट करने की आदत आ जाएगी कि आपको ये पता हो, मान लो तीन चार ऑप्शन आते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम में, तीन में आप अप्रोच कर रहे हो, एक आपको नहीं आता है, तो तीन में अप्रोच करके येस और नो में क्लिक करके आप एलिमिनेशन कर सकते हो आराम से। इसके लिए हमें क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करने पड़ेंगे और जो हमारा कंटेंट है उसको रिपीटेडली रिवाइज करना होगा। ओके, I guess आपको ये चीज़ें पता होंगी, पर आप फिर भी थोड़ा बहुत इन चीज़ों को माइंड करो और आगे बढ़ो। तो इस तरीके से आज का डिस्कशन यहीं ख़त्म होता है। Thank you very much.